हेलो दोस्तों, क्या आप गोआ घोमने का प्लान बना रहे है, लेकिन आपको पता नहीं है कि गोआ में घोमना कहा है, तो टेंशन मत लिजिए, ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है, दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर मैं हुआ आपका दोस्त बनी, और इस वीडिय इसको गोवा एशिया ए उप महादवीब का एक ऐसा स्थान है जहां हमें सत्रह सौ के दशक की सभ्यता मिलती है दिल्चस्प बात यह है कि वे अभी भी बरकरार हैं और मालिकों की पीलियों द्वारा बसाए गए हैं पुर्थगालियों ने गोवा की संरचनाओं और व्यंजन को बढ़ाते हैं लंबे फूर्दान पियानो और लैंप वास्तुकला की असामान्य शैली को बढ़ाते हैं फर्नांडिस परिवार की सबसे बड़ी सदस्य सारा अपने तीन बेटों और उनके परिवारों के साथ हवेली में रहती है इसमें कोई संदेह नहीं है कि फर्नांड स्नो पाक अगर आप गोवा की चिलचिलाती धूप से परेशान हो गए हो तो चिंता मत कीजे नौर्थ गोवा के बागा में बना स्नो पाक आपको एक अलगी दुनिया में लेकर जाएगा इसकी एंट्री फीस सिर्फ 500 रुपे पर परसन है और इसके अंदर आप स्नो सलालम डैम वैसे तो गोवा में डैम ज्यादा नहीं है लेकिन साउध गोवा का ये डैम इतना ज्यादा खुबसूरत है कि इसकी खुबसूरती और इसकी बनावट लोगो को अपने और अट्रेक्ट करती है अगर आप वाटर फ्लो देखने के शौकीन है तो आप यहां गोवा की राजधानी पंजिम में मांडवी रिवर पर बने सारे कसिनोस अपने आप में एक से बढ़कर एक है अगर आपका बजट थोड़ा ज्यादा है तो आप एक रात इन कसिनोस में जरूर बिताए यहां की चका चौद कर देने वाली राते आपको एक अलग ही एक्सप आपको गोवा में डॉल्फिन बोट राइड एक बार जरूर ट्राइ करना चाहिए यह राइड आपको डॉल्फिन के अलावा समंदर में एक बोहत ही रोमान चक बोट राइड एक्सपिरियंस करवाएगा इसकी टिकेट मात्र 350 रूपे पर परसन होती है आपको यह राइड मंदिर श्री मंगेश मंदिर है यह मंदिर गोवा के पोंडा तालुक के प्रियोल में मंगेशी गाउ में स्थित है मुख्य मंदिर शिव के अवतार भगवान मंगेश को समर्पित है यहां भगवान मंगेश की पूजा लिंग के रूप में की जाती है परानिक कथा के अनु कर शिव वापस अपने सामान्य रूप में आ गए माम गिरिशा शब्द शिव के साथ जुल गए और समय के साथ ये शब्द संक्षिप्त रूप में मनविरिशा या मनवेश हो गए चौदावे नमबर पर है लोव अग्वाडा फोर्ड इस जगह को अग्वाडा किले के बॉर्डर के रूप में देखा जा सकता है यहाँ पर टूरिस्ट अक्सर शाम के वक्त यहाँ का संसेट देखने आते है इसके अलावा इसके बाजू में सिंक्यूरियम बीच भी है जो गोगा के खूबसूरत बीचों में से एक है तेरावे नमबर पर है गोगा का फेमस स्पोर्ट अक्टिविटीज कायाकिंग वैसे तो गोगा में आप कई सारी अक्टिविटीज कर सकते है लेकिन कायाकिंग उन सब में अलग है और इसलिए मैंने इसे एक टूरिस्ट अट्रैक्शन में शामिल किया है यह आपको गोगा के बैक वाटर का एक अलग ही नजारा दिखाएंगी कायाकिंग करने के लिए सबसे अच्छी जगह है कोला बीच बारावे नमबर पर मैंने रखा है नौर्थ गोगा के अंजुना स्टोन बीच को आपने रेत वाले बीच को तो हर जगह देखा होगा लेकिन अंजुना बीच का स्टोन बीच अपने ही आप में काफी यूनिक और अलग है आप अर्ली मॉनिंग यहां विजिट करके इस स्टोन बीच को देख सकते है इसके अलावा आप यहां का फेमस फ्ली मारकेट में शॉपिंग भी कर सकते है ग्यारावे नंबर पर है गोगा का सबसे खुबसूरत बीच बटरफलाई बीच नहीं नहीं इस बीच पर बटरफलाई नहीं है अक्चुली इस जगह का शेप एक बटरफलाई के जैसे है इसलिए इस जगह को बटरफलाई बीच कहते है और यकीन मानो अगर आप इस जगह पर नहीं गए तो आपने गोगा की असली खुबसूरती देखी ही नहीं बटरफलाई बीच को गोगा का स्वर्ग भी कहा जाता है इसलिए अगर आप साउध गोगा ट्रेवल कर रहे हो तो इस जगह को बिल्कुल भी मिस मत करना दस वे नमबर पर है दुनिया भर में फेमस गोगा की सबसे फेमस लेन टीटोज लेन टीटोज लेन गोगा आने वाले हर किसी की बकेट लिस्ट में शामिल होता है ये जगह अपने फेमस नाइट क्लब के लिए फेमस है ये बागा बीच के पास ही बनी है और इस जगह पर आप बैंकॉक और पैटाया की गलियों का फील ले सकते है नौवे नंबर पर है फोर्ट अग्वाडा जेल म्यूजियम अगर आप हिस्टोरिकल प्लेसर्ज और पुरानी चीजों के शौकीन है तो आपको इस जगह पर जरूर विजिट करना चाहिए इस जगह पर आप गोवा की कल्चर, उसकी हिस्ट्री और फ्रेडम फाइटर के बारे में काफी डिटेल्स मैं जान सकते हो आठवे नंबर पर है गोवा के फेमस और बॉलिवूड शूटिंग लोकेशन फाउन्टेन हैस इस जगह को लेटिन कौर्टर भी कहते हैं इस जगह पर रोजाना हजारों टूरिस्ट विजिट करते हैं ये जगह अपने कलरफुल हाउसेज और खूबसूरत आकिटेक के लिए फेमस है ये गोवा की राजधानी पंजिम में लोकेटेड है साथवे नंबर पर मैंने रखा है रेस मागोस फोर्ट रेस मागोस किला गोवा का एक इतिहासिक पुर्टगाली किला है जो मंदोवी नदी के उत्तरी किनारे पर स्थित है किला का निर्मान 1551 में किया गया था आज ये गोवा के इतिहास और पुर्टगाली वास्तुकला का एक अच्छी तरह से बचाया हुआ स्मारक है रेस मागोस किले के आगे वाले दिवारों और तोपों को दर्शक देख सकते हैं इस जगा पर आप पुर्टगालीों के समय के आर्किटेक को देख सकते हैं इसके अतिरिक्त रेस मागोस किला भी अपने चित्रस्थल और शांत वातावरन के लिए एक प्रसिद पर्याटक स्थल है लगभग सभी दिशाओं में बेहतरी नजारे हैं और गोवा के समरिदस सांस्कृतिक विरासत के बारे में जान सकते हैं ये दुनिया भर के टूरिस्ट को आकरशित करता है जो इसकी सुन्दर्ता में मोहित होते हैं और इसके रोमांचा के तिहास में खो जाते हैं इसे लवब पॉइंट के नाम से भी जाना जाता है दोना पाउला एक खूपसूरत टूरिस्ट अट्रैक्शन है और यह एक बॉलिवूड मूवी शूटिंग लोकेशन भी है सिंगम मूवी याद है ना सिंगम के अलावा भी काफी सारी मूवीज की शूटिंग इस जगह पर हुई है यह प्लेस अपने संसेट के लिए भी काफी फैमस है पांचवे नंबर पर है अग्वाडा फोर्ट अग्वाडा फोर्ट का निर्मान 1612 में पोचूगीज द्वारा मराथाओं और नीदरलेंड के सिपाहियों से बचने के लिए बनाया गया था अग्वाडा एक पोचूगीज वर्ड है इसका मतलब होता है वाटरी मतलब पानी का स्त्रोथ 1864 में बना भारत का सबसे पुराना लाइट हाउस भी यह मौजूद है इस जगह पर काफी सारी मुवीज की शूटिंग हुई है ये जगह काफी फैमस टूरिस्ट अट्रैक्शन्स है और रोजाना ये हजारों लोग आते है इसके जस्ट बाजू में बना लाइट हाउस पर रखा है जिसमें से पहला है Most Famous Place चपुरा फोर्ट ये फोर्ट अपने दिल चाहता मुवी के शूटिंग लोकेशन के नाम से भी फेमस है इसके अलावा इस फोर्ट से आप वागेटर बीच का सुन्दर न जारा और शाम को एक अदभुत संसे देखने भी आ सकते है फोर्ट गिया जिन्दगी मुवी के शूटिंग लोकेशन के नाम से भी जाना जाता है ये वही जगह है जहाँ पर आलिया भट और शाहरुक खान का वोवो साइक्लिंग वाला सीन है इस जगह पर आने का सबसे अच्छा टाइमिंग सुबह का होता है यहां की एंट्री टिकेट बिल के फेमस टूरिस्ट अट्राक्शन में तीसरे नंबर पर मैंने रखा है ओल्ड गोवा चर्चेस को इस जगह को वर्ल्ड हेरिटेट साइट का दर्जा प्राप्त है इस जगह पर आप दुनिया का फेमस चर्च बसिलिकर ऑफ बोंग जीजिस चर्च को देख सकते हो ये चर् सेंट फ्रांसिस जेवियर की बोडी को पिछले 400 सालों से भी ज्यादा समय से रखा गया है इसके अलावा आप ओल्ड गोवा में से कैथेडरिल, चर्च अफ आ लेडी अफ द रोजरी, चर्च अफ सेंट फ्रांसिस अफ असीजी, चैपल अफ सांटा कैटरीन, रुइन्स अ गोवा के सबसे खुबसूरत चर्च, Immaculate Conception Church है, ये चर्च गोवा की राजधानी पंजिम में लोकेटेड है, इस जगह पर बोलवुड और टॉलीवुड की कई सारी मुवी की शूटिंग हुई है, गोवा टूरिस्ट अट्राक्शन्स में ये जगह काफी फेमस है, और रो सागर वाटरफॉल को, यह वाटरफॉल इंडिया के सबसे बड़े और सबसे खुबसूरत वाटरफॉल मैंसे एक है, ये गोवा करनाटक के बॉर्डर पर आता है, और यहां विजिट करने का सबसे अच्छा समय ठीक मानसुन के बाद, अक्टूबर से मार्च का है, तो दोस तो मैंने गोवा में कई सारी जगहों पर परसनिली घूम कर उस जगह को और भी ज्यादा अच्छे से जानने का प्रयास किया है, इसके लिए अगर आप और भी ज्यादा अच्छे से गोवा को जानना या देखना चाहते हो तो मेरी 6 मन्त इन गोवा सीरीज को जरूर विजि झाल झाल